हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे बिना प्याज बिना लहसुन के पकोड़े वाली कढ़ी बड़ी। व्रत के लिए हम बना रहे हैं बिना प्याज लहसुन के कढ़ी। तो चलिए इसे बनाते हैं। बहुत ही अलग तरीके से हम बना रहे हैं। पाँच मिनट में बन जाएँगे। यकीन मानिए फ्रेंड्स, अगर एक बार आप बना लेंगे ना व्रत में तो रोज़ रोज़ यही बना के खाने का मन करेगा। इस कढ़ी को बनाने के लिए बस पाँच मिनट चाहिए। चलिए बनाते हैं इसे। Hello friends, Sapna home recipe में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएँगे बिना प्याज बिना लहसुन के पकोड़े वाली कढ़ी। तो चलिए बनाते हैं। बहुत ही आसान रेसिपी है ये, सबसे आसान रेसिपी है। सबसे पहले हम एक बाउल ले लिए हैं, उसमें डाले हैं, थोड़ा गहरा बर्तन लेना है बेसन को फेंटने के लिए। अब हम सबसे पहले पाँच से छः चम्मच इसमें बेसन डालेंगे। तो आप अपना जितना बनाना चाहते हैं उस हिसाब से एक मेजरमेंट कप सेट कर लीजिए, उस कप से डालें बेसन। तो हम छः चम्मच बेसन लिए हैं इसमें। और चलिए हम एक गिलास पानी लेंगे अब। अब हम धीरे धीरे करके इसमें पानी डालेंगे। एक एक चम्मच करके पानी डालना है, एक बार में पानी नहीं डालना है। अब चलिए पान ध्यान रखते हुए हम इसको थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और फेंटते जाएँगे। तो देखिए किस कंसिस्टेंसी के हम घोल बना लिए हैं। हम पाँच मिनट तक इसको फेंटे हैं तो फिर ये बेसन फूल गया है। अब हम इसको चेक कर लेते हैं मेरा बेसन तैयार है पकौड़े के लिए या नहीं। तो देखिए हम एक कटोरा में पानी लिए हैं, उसमें एक जैसे हम बड़ी बनाते हैं पकौड़े उस तरह से डाल दिए हैं तो ऊपर आ गया है पानी में। अगर अंदर चला जाता तो ये तैयार नहीं हुआ होता, ऊपर आ गया है तो समझ गए ये तैयार हो चुका है। अब हम बेसन में क्या करेंगे, एक चम्मच डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, टेस्ट के अकॉर्डिंग हल्दी छोटे चम्मच से आधा चम्मच डाले हैं और आधा चम्मच डाले हैं इसमें जीरा साबुत, और उसको अच्छे से हम एक से दो मिनट फिर से फेंट लिए हैं। हम फिर उसको रख देंगे ढक के दस मिनट के लिए। इधर हम कढ़ाई चढ़ा दिए हैं, उसमें ऑयल डाल दिए हैं, सरसों ऑयल है, आप कोई सा भी ऑयल में पकौड़े बना सकते हैं। अब हम इसको थोड़ा सा गर्म होने देंगे। गैस के फ्लेम को रखेंगे मीडियम। जब हल्का सा गुनगुना सा ऑयल हो जाए तो फिर हम इसमें पकौड़ा डालना चालू कर देंगे। इस तरह से थोड़ा सा हाथ में पानी लगाना है और ये बेसन के बैटर को लेना है हाथ में और इस तरह से पकौड़े बनाते जाना है एक एक करके। तो एक बार में कम ही पकौड़ा डालें ताकि ये चिपके ना। और देखिए धीरे धीरे करके उलट पुलट करना है। इसमें जो हम कढ़ाई में तेल डाले हैं थोड़ा कम ही डालना है ताकि पकौड़ा आधा बाहर रहे और आधा डूबे तो अच्छा होता है। पकौड़ा बिल्कुल फुला फुला सा बनता है, बिल्कुल सॉफ्ट बन के तैयार होता है। ऐसा ना हो पकौड़ा डूब जाए उसमें तो फिर पकौड़ा आपका ख़राब हो जाएगा। तो चलिए हम इसको अच्छे से क्रिस्पी होने तक तल लेंगे। बिल्कुल कुरकुरे और क्रिस्पी करके हम ब्राउन थोड़ा सा हो जाए तो, तो फिर हम निकाल लेंगे पकौड़े को।
और हम ठंडा होने के लिए रख दिए। दूसरे बैच भी हम बना के तैयार कर लिए हैं। इधर जिस बर्तन में हम बेसन के बैटर रखे थे, अब हम पकौड़े बनाने से थोड़ा सा बचा लिए थे बेसन का बैटर और उसमें हम भर के उसी बर्तन में पानी डाल दिए हैं। जितना भी आपको ग्रेवी रखना है उसके हिसाब से इसमें पानी डाल दें। और इसमें क्या करें, एक चम्मच भर के डाले हैं हम धनिया पाउडर और जीरा पाउडर मिक्स है। उसके बाद हम इसमें डाल दिए हैं कसूरी मेथी पत्ता एक चम्मच और एक चम्मच डाले हैं इसमें कश्मीरी मिर्च पाउडर और एक चम्मच डाले हैं छोटे चम्मच से हल्दी पाउडर और एक चम्मच भर के डाले हैं इसमें नमक स्वाद अनुसार और एक कटोरा में हम दही घोल के रखे थे, वो दही डाल दिए हैं। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करके रख देंगे। फिर उसी कढ़ाई में जिसमें हम पकौड़ा बनाए हैं, तेल निकाल लिए हैं, दो चम्मच के हिसाब से तेल रख दिए हैं इसमें। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच जीरा, एक साबुत, एक चम्मच डाले हैं इसमें राई, एक चम्मच डाले हैं इसमें आधी चम्मच, छोटी चम्मच से हींग और तेज़पात एक डाल के चार पाँच कढ़ी पत्ता डाल के अच्छे से पका लिए। उसमें डाल दिए वही घोल जो हम इसमें अभी बनाए थे मसाला वाला, वो डाल के अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। हम इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच से एक चम्मच तीखी मिर्च पाउडर, लाल मिर्च पाउडर। अब उसको मिला देंगे। अब हम इसको ढक के पकाएँगे तीन से चार मिनट। मीडियम फ्लेम में ही पकाना है। जब अच्छे से उबाल आ जाए तो फिर इसको खोल के देखना है तो उबाल आया है या फिर नहीं। तो फिर हम इसको अच्छे से मिलाएँगे तो देखिए कितना अच्छा कलर भी आया है, बहुत ही सुंदर बनके तैयार हुआ है कढ़ी। तो हम इसमें डाल देंगे पकौड़े को, धीरे धीरे करके एक एक करके डालना है और इस तरह से हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे पकौड़े डालने के बाद और ढक के इसको पकाएँगे मीडियम फ्लेम में ही। जब तक ना पकौड़ा फूल जाए अच्छे से तब तक पकाना है आपको। जिस समय हम पकौड़े को फुला रहे होते हैं ढक के, बीच में इसको खोल के आप उसको चेक ना करें। जब देख लें कि अंदाज उठ जाए, आपको लग रहा हो कि मेरा पकौड़ा फूल के रेडी हो गया है, सॉफ्ट बिल्कुल हो चुका है अंदर से, तब इसको आप चेक करें एक बार। तो चलिए हम इसको ढक के पकाते हैं, उसके बाद दिखाते हैं। एक दो उबाल आ जाने के बाद पकौड़े अच्छे से पक जाते हैं, अगर आप अच्छे से बेसन फेने हो, फेंटे हो तब। तो चलिए हम देखिए किस तरह से इसको एक दो उबाल आने के बाद चेक करके दिखाते हैं। तो देखिए कितना अच्छा फूल के रेडी हो गया है, बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है पकौड़ा। हम इसमें अब एक दो उबाल और आने देंगे। अब हम फिर से एक बार इसको ढक के पका लेंगे। तो देखिए हम कितना अच्छा से पक बना लिए हैं पकौड़े वाली कढ़ी, बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है। अब हम इसको क्या करेंगे, इसमें तड़का लगाएँगे। तो तड़का लगाते समय ये ध्यान रखें आप, बड़ी थोड़ा सा ये कढ़ी जो है वो थिक हो जाए पकौड़े वाली। तो देखिए कितना अच्छा से पकौड़ा बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है अंदर तक और ये बिल्कुल फुला फुला सा है, बहुत ही टेस्टी बना है। यकीन मानिए फ्रेंड्स, एक बार बनाएँगे ना तो बार बार बना के खाने का मन करेगा। इस तरह से बनाएँगे, बिल्कुल कम समय में झटपट से बनाए हैं हम, दिखाए हैं आपको। फ्रेंड्स अगर कुछ भी समझ में ना आए इस पकौड़े वाले कढ़ी बनाने में तो कोई भी दिक्कत हो तो आप कमेंट से संपर्क कर सकते हैं हमसे। चलिए इसमें अब हम तड़का लगा देते हैं। तड़का के लिए हम फिर एक फ्राई पैन चढ़ाए हैं, उसमें तीन चार चम्मच ऑयल डाल दे हैं, डाल दिए हैं। आप इसमें शुद्ध घी से भी तड़का लगा सकते हैं, उससे भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो हम इस इस बार हम ऑयल में ही लगाएँगे तड़का। अब हम इसमें एक चम्मच डाल दिए हैं साबुत जीरा, दो लाल मिर्च, चार पाँच कढ़ी पत्ते, अब थोड़ा सा हींग डाल देंगे इसमें। अब हम तड़के को अच्छे से पका लेंगे, फिर कढ़ी के ऊपर में डाल देंगे। देख सकते हैं हम कढ़ी को अच्छा से ठंडा कर लिए हैं, दस मिनट ठंडा होने के बाद ही इसमें डाले हैं तड़के। तो देखिए कितना अच्छा कढ़ी बन के रेडी हुआ है, बहुत ही टेस्टी। यकीन मानिए फ्रेंड्स, अगर एक बार बना लेंगे ना व्रत में तो कुछ खाने का और मन ही नहीं करेगा, सिर्फ यही खाएँगे आप पकौड़े वाली कढ़ी बना के। एक बार ज़रूर बनाइएगा इस तरह से, बिल्कुल हम कम समय में और अलग तरीके से झटपट से पकौड़े वाली कढ़ी बना के दिखाए हैं। ये तरीका बिल्कुल अलग है, बहुत ही अलग तरीके के टेस्ट आते हैं इसमें, इस तरह से बनाएँगे तो। चलिए बनाइएगा ज़रूर। अगर अच्छा लगे वीडियो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, ना पसंद आए तो डिसलाइक भी आप कर सकते हैं, ताकि हमको पता चले मैं आज की रेसिपी मेरी आपको पसंद आए हैं या नहीं। तो फ्रेंड्स, अगर चैनल में आप नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा, ताकि हर रोज़ मेरे नोटिफिकेशन वीडियो के आपको मिल सके सबसे पहले। तो चलिए फिर मिलेंगे कल हम अगले दिन नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।